देखिए यहाँ से पौने पंद्रह इंच पर रखा था हमने लंबाई, यहाँ से सवा पाँच पर हमने कटोरी की cutting रखी हुई है। और यहाँ से देखिए जब हमने पौने पंद्रह रखा था तो यहाँ पर कितना आया था, पौने चौदह इंच, यानी यहाँ से एक इंच कम। और यहाँ से फिर मैंने कितना रखा था, पौने पंद्रह इंच, कहाँ तक, नीचे तक। जब हमने कटोरी की ड्राइंग करी पूरी तो कटोरी कटेगी यहाँ से, और ये जो साइड का पल्ला है ये पौने इंच ऊपर कटेगा। जब हमारी कटोरी इस पर चढ़ती है ना तो यहाँ पर आकर कम हो जाती है, ठीक है। तो दोस्तों स्वागत है एक बार फिर अपने चैनल PARAG BOUTIQUE पर। देखिए दोस्तों ब्लाउज की लंबाई है चौदह इंच यानी फोर्टीन, चेस्ट है इसका फुल चेस्ट है चालीस और अपर चेस्ट है इसका थर्टी एट इंच, ठीक है। कमर है इसकी वेस्ट मतलब थर्टी, शोल्डर साढ़े चौदह इंच यानी फोर्टीन एंड हाफ, आस्तीन की लेंथ है छः इंच यानी सिक्स, आस्तीन की गोलाई है twelve and half, arm hole है इसका साढ़े अठारह इंच यानी एटीन एंड हाफ, फ्रंट गला है इसका सेवन इंच और बैक गला है इसका फाइव इंच। Katori blouse है। और दोस्तों देखिए आपको आज बहुत एक बढ़िया आइडिया मिलने वाला है Katori blouse को cutting का। ये एकदम आपके हमेशा काम में आने वाला है, क्योंकि मुझे सभी लोग कहते थे कि डीप गले पर आप cutting बता देते हैं, लेकिन बैक गला यदि हमारा पाँच इंच हो, चार इंच हो तो किस प्रकार से cutting करेंगे, ठीक है ना। तो आज हम क्या कर रहे हैं, बैक गला है हमारा पाँच इंच और जहाँ हमारा बैक गला छः इंच से कम हो जाता है हमें अपर चेस्ट और फुल चेस्ट दोनों की ज़रूरत पड़ती है, ना कि हमें बैक गला यदि हमारा नौ दस इंच है तो हमें अपर चेस्ट की कोई आवश्यकता नहीं पड़ती है। लेकिन कॉलर वाले ब्लाउज़ में और छोटे गले के जो ब्लाउज़ होते हैं ना पाँच छः चार, इनमें आपको अपर चेस्ट की आवश्यकता पड़ेगी। तो दोस्तों इस वीडियो को हम करते हैं शुरू और पूरा ध्यान से देखिएगा। ब्लाउज़ की cutting बिल्कुल आसान तरीके से मैं आज आपको सिखाने वाला हूँ। देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर नीचे की मार्किंग लगाते हैं। सबसे पहले हम आधा इंच नीचे दबाव का छोड़ देंगे ऐसे, ठीक है। ये आधा इंच हमने दबाव का छोड़ दिया है। अब यहाँ से देखेंगे हम चौदह इंच हमारे ब्लाउज़ की लंबाई होगी, ठीक है। ये देखिए यहाँ तक, ये चौदह इंच पर एक निशान और आधा इंच यहाँ पर मैंने ऊपर शोल्डर में दबाव के लिए रख लिया, ठीक है। तो ये अब कुल में कितनी लंबाई आ गई है, पंद्रह इंच, ठीक है ना। तो मैं इसे निशान लगा देता हूँ, ठीक है। ये दबाव का हो गया और ये बीच में हमारा है ब्लाउज। अब देखिए यहाँ से हम क्या करेंगे, छः इंच पर रखेंगे इसका आर्म होल, छः से साढ़े छः पर आर्म होल की लंबाई लगाएंगे। ये क्यों करते हैं अभी बताते हैं। गले की जो चौड़ाई रहेगी इसकी, गले की चौड़ाई रहेगी तीन इंच, ठीक है। तीन इंच गले की आपको चौड़ाई रखना है। गले के पीछे की लंबाई हमने कितनी बताई थी, पाँच इंच, तो इसे कितना रखेंगे हम, साढ़े पाँच इंच।
ये देखिए साढ़े पाँच पर एक गले का निशान लगाया। ये गले की हम गोलाई दे देते हैं। अब गला जब छोटा होता है तो गले की जितनी ऊपर गुलाई रहती है उतनी ही गुलाई नीचे रखना है। अगर तीन यहाँ है तो तीन यहाँ पर भी रखना है और इसे मिला देना है इस प्रकार से, ठीक है। देखिए इसका शोल्डर था सवा चौदह इंच यानी फोर्टीन एंड हाफ, तो इसमें से सिर्फ पौन इंच जो रहेगा ना उसे कम करना है, आधे से पौन इंच, ठीक है, वन पॉइंट। अब इसका कितना रखा हमने शोल्डर, इसका रखा हमने साढ़े बारह इंच, ठीक है। ये गला इतना खुला है तो हमने रखा इसे साढ़े बारह, तेरह रख लेते हैं दबाव मिलाकर, ठीक है। ये देखिए दबाव मिलाकर हमारा कितना आ गया है, सवा तेरह इंच। तो सवा तेरह पर एक निशान लगाते हैं यहाँ पर। पहले एक हम निशान लगा लेते हैं सीधा, ये हमने सीधा मार्क किया। अब यहाँ से हमें कम से कम पौन इंच यानी इतना, यह देखिए इतना है ना, पौन इंच हमने इसको कर दिया यहाँ से तिरछा, ठीक है, इतना तिरछा इसे करना है। अब इसे यहाँ से हम मिला देते हैं ड्राइंग, ठीक है। ये हमारी बैक की ड्राइंग होगी। देखिए दोस्तों जैसे ही हमारा गला कम होगा पूरे ब्लाउज़ की cutting चेंज हो जाएगी। कभी भी एक बात का ध्यान रखिएगा, गले के ऊपर ब्लाउज़ की cutting पूरी तैयार होती है, ठीक है। तो अब इसे रख लिया हमने, ये निशान हमारे लग गए हैं। अब देखिए इसका चेस्ट कितना था, चेस्ट था हमारा चालीस इंच, ठीक है। अपर चेस्ट कितना था हमारा थर्टी एट इंच। इन दोनों के बीच में हम क्या करते हैं, हम तीन इंच की बढ़ा देते हैं लूजिंग। लेकिन लूजिंग कहाँ बढ़ेगी, लूजिंग बढ़ेगी हमारी अपर चेस्ट पर तीन इंच। तो ये कितना हो जाएगा फोर्टी वन इंच, ठीक है। फोर्टी वन का वन फोर कितना आएगा, टेन एंड वन, यानी सवा दस इंच, ठीक है। तो सवा दस पर आप यहाँ पर लगाएंगे एक मार्क और डेढ़ इंच की हमारी मार्जिन, ठीक है। सवा दस इसका रखेंगे हम चेस्ट, और लूजिंग काई पे देंगे हम अपर चेस्ट पर। फुल चेस्ट पर लूजिंग आपको यहाँ पर नहीं देना है, ठीक है। यहाँ पर किस पे देंगे लूजिंग आप, अपर चेस्ट। जैसे अपर चेस्ट हमारा थर्टी एट है तो तीन इंच हमें बढ़ा लेना है। ये नाप के ब्लाउज से नहीं है, ये बॉडी नाप से बता रहा हूँ आपको, ठीक। ये सवा दस पर निशान लगा दिया। अब इसकी कमर कितनी है, कमर है इसकी थर्टी, ठीक है। तो यहाँ पर साढ़े सात पर एक निशान लगाएंगे, सेवन एंड हाफ पर, और एक इंच का इसे देंगे डॉट का, और डेढ़ इंच की यहाँ पर देंगे हम मार्जिन। अब देखिए यहाँ से हमने निशान लगाते हैं।
देखिए जैसे ही ये गला बड़ा रहता है तो ये ड्राइंग आ जाती है अंदर तरफ, जैसे ही गला ये छोटा होता है तो ड्राइंग जाती है बाहर की तरफ। ये रहता है cutting का एक तरीका। हमारा आर्म होल कितना है इसका, हमारा इसका आर्म होल है साढ़े अठारह इंच, ठीक है। तो हम आर्म होल कैसे नापेंगे आपको मालूम है ना, यहाँ से आधा इंच जहाँ से हमारा दबाव आता है वहाँ से, जैसे यहाँ पर, ठीक है ना, यहाँ पर आपको आर्म होल की गोलाई नापना है। तो यहाँ देखेंगे हम कितना है, सवा नौ इंच यानी साढ़े अट्ठारह इंच, ठीक है। ये कंफर्म हो गया। तो इस तरह का जब ब्लाउज़ काटेंगे आप तो इसका साढ़े छः इंच पर आर्म होल नापेंगे, छः इंच पर आर्म होल काटेंगे, ठीक है, समझ गए। ये जो आर्म होल की लंबाई है ये छः इंच है और जहाँ से हमने नापा है, जहाँ से आस्तीन चढ़ेगी, ये हो जाएगा हमारा साढ़े छः इंच पर, ठीक है। यहाँ दबाव आ जाएगा। इस प्रकार से आप ब्लाउज़ की cutting कर सकते हैं। तो सीधी सी बात है, मैं आपको इसका मेथड बता देता हूँ। देखिए चालीस इंच चेस्ट था, अपर चेस्ट थर्टी एट, तो हमने क्या किया, यहाँ से चौदह इंच लंबाई थी तो पंद्रह पर रख लिया, ठीक है। यहाँ से हमने क्या किया, छः इंच पर रखा हमारा आर्म होल की लंबाई, ठीक है। छः इंच पर ये आर्म होल की लंबाई है। यहाँ से आप ड्राइंग कर लीजिए, आपका ब्लाउज़ बरोबर आ जाएगा, ठीक है। ये देखिए ये मेन लाइन है, इसी से हमें cutting करना है, ठीक है। और कुछ समझ में आना है तो आप मुझे कमेंट्स बॉक्स पर कमेंट कर दीजिएगा। ये हमने पाँच इंच गले की लंबाई थी तो हमने इसे रखा साढ़े पाँच, लेकिन जब गले की चौड़ाई ज़्यादा रखना कब पड़ती है, जब गले की लंबाई कम होती है। तो यहाँ पर मैंने कितना रखा है, तीन इंच पर, ठीक है। आप भी तीन इंच पर चौड़ाई रखिएगा। यहाँ पर कमर में हमारी साढ़े सात इंच था, वन फोर, तो हमने इस पर क्या किया, एक इंच दिया डॉट के लिए और डेढ़ इंच दिया मार्किंग, डेढ़ इंच दिए है मार्ज। <clears throat> देखिए कमर थी साढ़े सात, एक इंच डॉट का लगाया और डेढ़ इंच लगा दी इस पर मार्जिंग, ठीक है। अब क्या करते हैं, इसके डॉट का निशान उठा लेते हैं। अब देखिए डॉट का रोल भी यहाँ पर बढ़ जाएगा, आपको ये ध्यान से देखना है और ब्लाउज़ की cutting पूरे ध्यान से देखिएगा। वीडियो लंबा हो सकता है लेकिन जानकारी से भरा वीडियो है ये। ये रखा मैंने, ठीक है। अब यहाँ पर डॉट कैसे, जैसे चार रखते हैं, तीन रखते हैं, ऐसे नहीं रखना है। इस पर डॉट की लंबाई आएगी साढ़े पाँच इंच, ठीक है। कितनी आएगी डॉट की लंबाई, साढ़े पाँच। हमें यहाँ पर ब्लाउज़ तनाव आता है बैग में, उस जगह का बैग का जो तनाव रहता है इसे यहाँ पर डॉट के द्वारा ख़त्म किया जाता है। ये यहाँ पर रखा हमने आधा इंच पर और ये आधा इंच, ठीक है। यहाँ से लगाएंगे हम एक मार्क और यहाँ से भी लगाएंगे हम एक मार्क, ठीक है। ये डॉट की लंबाई है हमारी। अब ये हमारा बैग तैयार हो गया है। फ्रंट कैसे cutting करेंगे ज़रूर ध्यान से देखिएगा और फ्रंट में आपको आज बहुत सारी चीज़ें अलग देखने को मिलने वाली है।
देखिए यहाँ पर मैंने जो आधा इंच लंबाई में दिए था ना मार्जिन, इसे कम कर लिया है क्योंकि डॉट लगने के बाद ये भाग नीचे आ जाता है, ठीक है ना। और ये गले की भी हमने cutting कर ली है। ये पूरा बैक तैयार है। ये हमारा बैक cutting हो गया है। अब इसकी करते हैं हम फ्रंट की cutting. तो फ्रंट cutting करने में हमें क्या करना है, सबसे पहले यहाँ से एक पौने पंद्रह इंच पर निशान लगा लेना है। ये रख लिया मैंने पौने पंद्रह इंच पर एक निशान। अब क्या करेंगे, यहाँ से देखिए चेस्ट इसका है चालीस इंच और कमर इसकी है तीस इंच, ठीक है। दोनों में गैप बन रहा है दस इंच का और प्लस करेंगे हम एक इंच, तो ये कितना हो जाएगा ग्यारह इंच। ग्यारह इंच में से हम दो इंच माइनस कर देंगे, बैग में डॉट लगेगा उसके लिए, है ना। बैग में जो डॉट लगता है उसके लिए दो इंच माइनस कर देंगे तो ये हमारे पास बचेगा नौ इंच। नौ इंच हमें मेकअप करना है दोनों कटोरी में सामने, ठीक है। तो आधा कितना होगा, साढ़े चार इंच। देखिए साढ़े चार इंच इसे मेकअप करना है। तो इस कटोरी में हम क्या करेंगे, हम देंगे कटोरी के अंदर आधा आधा इंच के डॉट, ठीक है। तो बचा कितना हमारे पास, जब आधा आधा इंच के दो डॉट देंगे हम दोनों कटोरी पर तो ये बचेगा हमारे पास चार इंच, ठीक है। इस प्रकार से अगर आप चाहो तो ब्लाउज़ का गणित निकाल सकते हैं, बिल्कुल आसान। तो आप ये देखिए यहाँ पर मैं निशान लगा देता हूँ सबसे पहले एक गले के लिए, ठीक है। अब ये चार इंच बचा है तो हमें क्या करना है, यहाँ पर एक दो इंच की मार्किंग करेंगे और दो इंच की मार्किंग से हम सीधे ऊपर तक ड्राइंग खींच देंगे, ठीक है। ये आ गई ड्राइंग। और इसके बाद क्या करना है हमें, फिर यहाँ से दो इंच पर एक ड्राइंग लगाना है ऐसे। ये देखिए इतनी। अब ये रख लिया हमने। अब हमें यहाँ क्या करना है, यहाँ पर ये जो गला है ना, यहाँ से मिलाएंगे ऐसे और यहाँ पर ऐसे रख लेंगे, ठीक है। अब इस गले की हम ड्राइंग कर लेते हैं यहाँ तक। ये हमारा गले की गोलाई और इसे सीधा कर लेंगे ऐसे और यहाँ से दे देते हैं हम गले को पूरी गोलाई, ठीक है। ये गले की गोलाई आ गई तीन इंच पर। अब यहाँ से हम क्या काटेंगे, कटोरी। कटोरी हम cutting करेंगे इसकी सवा पाँच इंच से, ठीक है। ये दोनों चीज़ समझ में आ गई। यहाँ से मैंने देखिए इतना कपड़ा दो इंच इधर छोड़ दिया है, दो इंच का एक मार्क यहाँ लगाया है, उसके बाद गले की ड्राइंग उठा ली है। अब आपको बैक से ही आपको डायरेक्ट cutting है ये, कटोरी बिल्कुल इसी में से निकलेगी, कहीं अलग से कटोरी नहीं काटना है आपको। और हमें कितना इंच का डाट चाहिए उतना इंच का हमें यहाँ पर निकाल लेना है कपड़ा। अब इसे देखिए मेकअप कैसे करते हैं। देखिए यहाँ रखा मैंने ऐसे, ये हो गया मेकअप, समझ में आ गया। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर ऐसे हाथ रखना है हल्के से दबाकर, और इस ड्राप को जो बैग वाला है ना इसे यहाँ ले जाना है जहाँ पर हमने दो इंच का लगाया था निशान, ठीक है। और यहाँ रखेंगे ऐसे हाथ, ऐसे और ऐसे, ठीक है, ये हो गया। अब आपको क्या करना है, यहाँ से मार्क कर लेना है इस तरफ, ठीक है, ये हो गया हमारा मार्क। अब इसको क्या करना है, इस तरफ भी पूरा निशान लगा लेना है ऐसे, ठीक है। ये निशान मैंने एक जनरल नॉलेज के लिए लगा लिया है, ठीक है। यहाँ हम क्या करेंगे, ऐसे सीधे रखील मारेंगे ऐसे, और यहाँ पर देखिए ऐसे, तो ये आ जाएगा हमारा फ्रंट का जो आर्म होल रहता है ना उसका गड्ढा, आगे तरफ थोड़ा सा खांचना पड़ता है, ठीक है। ये इसी प्रकार से आपको cutting करना है। जब कपड़े पर इसको रखेंगे तो ये पूरा सीधा हो जाता है। अभी हमने यहाँ पर पूरा ये जो ड्राफ्ट बनाया हुआ है ये कैसे बनाया है कि इसके अंदर कटोरी भी आ जाएगी, साइड का पल्ला भी आ जाएगा और कोई चीज़ की दिक्कत नहीं आएगी। इसे सिर्फ हमें क्रॉस पट्टी अलग से cutting करना होती है। ये देखिए ये पौने पंद्रह इंच है, तो एक इंच कम करेंगे तो यहाँ पर कितना आएगा, पौने चौदह इंच। तो यहीं से अगर आपको नापना है तो ऐसे नाप सकते हैं आप, यहाँ पर भी रखेंगे आप पौने पंद्रह इंच, मतलब जितना यहाँ रखा था उतना आपको यहाँ रखना है, ठीक है। अब क्या करेंगे, ये दोनों चीज़ हो गई, ये तीनों निशान लगा लिए हमने, है ना। यहाँ पर पौने पंद्रह, यहाँ पौने चौदह इंच और यहाँ पर पौने पंद्रह इंच। ये जो मार्किंग है ना, मार्जिंग वाली, मार्जिंग वाली ड्राइंग के जगह पर देखिए यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर रखा हमने चौदह इंच तीन पॉइंट यानी पौने पंद्रह इंच। इस जगह रखा हमने चौदह इंच तीन पॉइंट और इस जगह कितना रखा हमने तेरह इंच तीन पॉइंट, ठीक है। यहाँ से एक इंच यहाँ पर कम रखा हुआ है। अभी देखते हैं इसको हम क्या करना है। अब ये लगा दिया हमने मार्क। यहाँ से क्या करेंगे, डेढ़ हेम्बर हम जितना दबाव देते हैं ना हुक पट्टी में उतना, और यहाँ से हमें यहाँ मिला लेना है।
ये मिला लिया हमने। अब इसकी जो कटोरी है ये हैवी चेस्ट ब्लाउज़ है, तो इसकी कटोरी में थोड़ा डिफरेंट आता है। तो क्या डिफरेंट आता है ज़रूर देखिएगा। देखिए हम क्या बोलते हैं, यहाँ से जितना हमारा चेस्ट है, चेस्ट जैसे हमारा है चालीस इंच, तो कटोरी की लंबाई हम क्या करते हैं, एक इंच कर देते थे इस पर माइनस, ठीक है। तो वो कितना बनता था, नौ इंच। लेकिन इस पर क्या करेंगे हम, पौन इंच देंगे दबाव के लिए और अलग से। ये देखिए कितना कर दिया है, पौने दस इंच। तो पौने दस पर यहाँ निशान है मेरा। अब इससे हम तीन इंच ऊपर रखेंगे, जो टक्स पॉइंट है हमारा यहाँ पर, इसको हम एक ड्राइंग कर लेते हैं पहले ऐसे, ठीक है। ये डॉट पॉइंट है हमारा। अब क्या करना है हमको, जैसे हमारा चेस्ट था दस, तो कटोरी की चौड़ाई हमको रखना है नौ इंच। कहाँ पर रखना है, इस लाइन पे। तो नौ इंच कैसे रखेंगे, डायरेक्ट यहाँ रख लेंगे, ठीक है। ये नौ पर आ गई। अब इसको हम निशान बनाते हैं पहले ड्राइंग का। आप चाहो तो कटोरी की ड्राइंग इस प्रकार भी उठ सकती है। देखिए जहाँ पर हमने रखा है कितना है, नौ इंच, ये नौ, ठीक है, नौ। तो यहाँ पर हम कितना रखेंगे, ऐसे घुमा देंगे, यहाँ पर रख लेंगे साढ़े आठ इंच, ठीक है। और इन दोनों ड्राइंगों को मिला देंगे। जैसे यहाँ से मैंने निकाला इस ड्राइंग को यहाँ पर, और यहाँ से ऐसे, और इसी ड्राइंग को हम नीचे उतार देंगे सीधी, जैसे जा रही है ना वैसे ही सीधी, ठीक है। ये हमारी कटोरी की ड्राइंग आ गई, ये साइड का पल्ला आ गया हमारा। ये सभी चीज़ें एक साथ हम cutting कर सकते हैं इस प्रकार से, ठीक है। अब देखेंगे इस कटोरी का सेंटर यहाँ से लेंगे, ये नौ इंच है तो इसको हम रख लेंगे साढ़े चार इंच पर, और यहाँ पर लगाएंगे एक ऐसे सीधे मार्क, ठीक है। अब कटोरी में डॉट कितना देना था हमको, दो इंच का, दो और दो चार इंच। देखिए यहाँ पर दो इंच का एक डॉट और यहाँ से यहाँ पर दो इंच का एक डॉट, इसे हम यहाँ मिला लेंगे ऐसे, और इसे हम मिला देंगे यहाँ पर ऐसे, ठीक है। ये बात आपको समझ में आ गई है। अब देखिए ये जो ड्राइंग है यहाँ वाली, इसको हम थोड़ा सा ऐसा हल्की सी गुलाई देते हुए मिला देंगे यहाँ पर। और ये जो ड्राइंग है ना हमारी, देखिए कहाँ पर, यहाँ जहाँ मैंने रखा था पंद्रह इंच यहाँ पर रखा था, वहीं पर हमें डायरेक्ट इस प्रकार से ड्राइंग मिला देना है, ठीक है। अब क्या करेंगे हम, अब यहाँ से हमें इसे धकाना है पौन इंच ऊपर। किसको धकाना है, ये जो साइड वाला भाग आता है ना इसको, ये समझ में आ गया आपको? पूरा ध्यान से देख लीजिएगा। इस तरह से आप blouse cutting करेंगे तो आपको अलग से कटोरी नहीं काटना पड़ेगी, कभी भी एक साथ कटोरी पूरी डायरेक्ट निकल जाएगी। ठीक है, अब देखिए इस पर हमें एक और चेंज करना है, वो क्या चेंज है ज़रूर देखिए। ये देखिए यहाँ से कितना आ रही है, छः इंच, तो तीन इंच पर यहाँ पर हमें देना है एक डॉट। देखिए ऐसे निशान लगाएंगे, ठीक, और यहाँ पर एक हेम्बर यानी पाव इंच, यहाँ पर भी एक हेम्बर यानी पाव इंच यानी आधा इंच यहाँ पर देना है हमको डॉट। ठीक है, तो डॉट हम लगाने के बाद में इसकी cutting करेंगे इस साइड की। ऐसे। अब देखिए ये जो मैंने ऊपर करने का बोला था ना, इसे हम पौने इंच ऊपर ऐसे कर लेंगे। ठीक है, ये पल्ला कट गया है। अब ये कटोरी जो है ना यहाँ रख लिया हमने और इसे देखेंगे ऐसे रखकर। ये देखिए बिल्कुल जब हमारी कटोरी बनकर तैयार होगी तो ये बिल्कुल शेप में आ जाएगी। और अगर हमें लगता है कि पाव इंच या एक हेम्बर ऊपर नीचे जाती है तो हम क्या करेंगे, इसे हल्का सा यहाँ पर दे देंगे शेप। ठीक है, लेकिन ये कब देना पड़ता है, जब हमारी कटोरी पूरी जुड़ जाती है तब। ठीक है, ये बात आपको समझ में आ गई होगी कि ये कितना बन रहा है। अब देख लेते हैं इसकी क्रॉस पट्टी। क्रॉस पट्टी कैसे देखेंगे, यहाँ देखेंगे हम क्रॉस पट्टी कितनी आ रही है इसकी, दो इंच तैयार। तो इसे हम दो इंच तैयार है तो कितनी रखेंगे, पौने तीन इंच। अब फ्रंट तरफ भी देख लेते हैं। ये देखिए यहाँ पर रखा हमने, फ्रंट तरफ कितना आ रहा है इसका, फ्रंट तरफ आ रहा है इसका लगभग ढाई इंच। ठीक है, यहाँ से बरोबर रखकर ऐसे देख लेंगे। ये देखिए कितना आ रहा है फ्रंट तरफ ढाई इंच, तो इसे हम कितना रखेंगे, साढ़े तीन। ठीक है, साढ़े तीन और पौने इसको अब एक तरफ कर लेते हैं और यहाँ देखते हैं।
ये एक ड्राइंग शीट का टुकड़ा लिया हमने। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर निशान लगाएंगे। जैसा बैग हमारा दो इंच तैयार था तो ये दो इंच पर एक निशान लगा लेते हैं ऐसा सीधा। और यहाँ पर कितना था, ढाई, तो हमें रखना है साढ़े तीन इंच पर ऐसे। और पीछे दो था तो हम रख लेते हैं इसको तीन इंच पर ऐसे। और क्या करेंगे, यहाँ से तीन इंच से एक और निशान लगा देंगे ऐसे। यहाँ से हम लगभग साढ़े तीन इंच पर एक निशान लगाएंगे ऐसे। और ये जो ड्राइंग है ना, इसको ऐसे मिला देना है। बस इतना करके आप क्रॉस पट्टी की cutting कर लीजिए। देखिए दोस्तों, ये हो गई हमारी। और यहाँ पर साढ़े सात था हमारा, तो साढ़े आठ यहाँ पर आएगा ऊपर, और इस पर डेढ़ इंच की देंगे मार्जिन। डेढ़ इंच की मार्जिन देकर ऐसे भी निशान लगा सकते हैं। चाहो तो इसे सीधा cutting कर सकते हैं ऐसे, ताकि हम जब कमर की जोड़ाई करेंगे तो इसे हम तिरछा cutting कर देंगे। ठीक है, इसी प्रकार से cutting करना है आपको ब्लाउज की। दोस्तों देखिए, आस्तीन का वीडियो मैंने स्पेशल बनाकर डाला हुआ है, आप चाहो तो आस्तीन के वीडियो वहां से देख सकते हैं। और अगर मुझे कमेंट आएगी कि आप आस्तीन का भी साथ में बताइए तो ज़रूर बताऊंगा। और दोस्तों ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर दीजिएगा, और चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और देखिए, आई बटन और डिस्क्रिप्शन में मेरे वीडियो डले हुए रहते हैं, और मैंने पूरा प्लेलिस्ट बनाया हुआ है हर साइज का, तो उस प्लेलिस्ट को ज़रूर देखिएगा। और इस प्रकार से ही ब्लाउज़ की cutting करिएगा, आपका ब्लाउज़ कभी भी बिगड़ेगा नहीं, हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ। दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, नए आइडिया के साथ। और ये हमारी हैवी चेस्ट कटोरी कैसी लगी आपको ज़रूर मुझे बताइएगा कमेंट्स बॉक्स पर। Thanks for watching.